मेरा नाम फजल है और आज जो हम तुटोरियल करने वाले हैं वो एंडॉड से रिलेटेड होगा एंडॉड में एक टॉक्बेक नाम का फीचर है जो की जातातर काम आता है लो वीजिन और ब्लाइड लोगों के लिए तो आज हम उसी पर बात करने वाले हैं उसी का मैं टुटोरियल आपको देने वाला हूँ ठीक है तो चलिए शुरू कर देते हैं आज का टुटोरिल तो गाइस बिसिकली मैं बता दूँ मैंने टॉक्बेक रिजुम कर दिया है मैं आपको इसका देता हूँ कि अगर आपको पता नहीं है तो आपको पहले सेटिंग्स में जाना है और चुकि मैं इसके लिए शाओमी का रेड्मी नोट 4 उसके लिए तो यहां पर आपको एडि आपको टॉक्बेक क्लिक करना है और इसके नीचे लिखा हूँगा उसकी जस्त राइट साइड में आपको उसका बटन मिल जाएगा टॉक्बेक आउन करने का तो फिलाल अपना ऑन है इसके लिए मैं आफ और या ऑन नहीं करूँगा तो हम बॉटम मिडल बॉटम में चले जाते हैं वहां पर settings कीबटन है टॉक्पेक की हम टॉक्बेक की setting रह सिर्प लेटंटी जो धुति इसने उसका वर्जम बता ल्यटです के अप्र पहले जाएगी यानि उसके साथ साथ काम करेगी तो अगर आपका फूनका वालिम मैक्सिमम है तो टॉक्वेक का वॉल्यूम भी मैक्सिमम होगा ओके मैं इसको 75 मीडिया वाल्यूम कर देता हूँ अब आप देख रहे हों हलका सा आवास कम हो गई ठीक है एट मी शोई आगे तो इसमें होता ही है कि अगर आपका वॉल्यूम फूल भी होगा तो टॉक्वेक का वॉल्यूम उतना ही रहेगा जितना आपने सेट किया है इसलिए मैं आपको रेकेमेंड करूंगा कि आप इसको मै एक मेच मीडिया वॉल्यूम पर ही रखे ताकि यह अपने पोन के वॉल्यूम में साथ मैच हो सके है इसमें होता यह है जो भी आपके पास ट्विट्वेस इंजिन है जैसे यह देख दो गुबल ट्स पीच इंजिन एक मेरे पास है जेट रेडियो बटन आटो टीटीएस ए एक इंजिन सेटिंग है यह स्पीक है जो आप अभी वॉइस सुन रहे हो वह एलिक्वेस का वॉइस है ओके तो यह जो है हिंदी और मराथी बेसिकली रीट करने के लिए काम आता है काफी यूसफूल है तो मेरे पास इतने सारे इंजिन है टीटीएस के पुर्थ ऑप्शन के जलते हैं वबवस्टी यह जो है यह उप्शन इसके अंदर कुछ कालेक्शन से सेटिंग्स के एक्चलि यह पुराने टॉबबैक पे नहीं था पर इन्होंने अलग से फोल्डर बना दिया आगाइस उसका ठीक है तो यहां पको वबवस्टी जो है जो रिखेंदें जो पी आज युनों सेटिंग दिये हुए हैं अगर अगर आप हाइप रखोगे तो वो सारे सेटिंग्स आउटमेकली अविलिबल रहेंगे ओपन रहेंगे लिकिन आप उसमें कोई चेंज़िस नहीं कर सकते ठीक है अगर आप हाइप रखोगे अगर आप लो डीटेल्स राइट कीबोड एको यही सारे नीचे आप देखोंगे options आएंगे यह सारे options disabled रहेंगे अगर आप verbosity low रखोगे और अगर आप higher रखोगे तो सारे options enabled रहेंगे मगर आप उसमें कुछ changes नहीं लापाऊगे तो keyboard echo always speak type इसमें होता यह है कि आप जो भी type करोगी आपको टॉक पर उसका feedback प्रोवाइट करेगा okay usage hints इसमें क्या होता है अगर आप इसे on कर देते हो तो यह लेखे यह जो tap to activate बोला ना यह usage hints है यानि कि आपको वहाँ पर क्या करना है आपको double tap करना है check box check करना है क्या करना है यह talk back आपको बताएगा ठीक है अगर आप इसे off रखोगे तो यह नहीं बताएगा तो मैं अगर आप blind हो या आपको बहुत थम दिखता है तो मैं आपको recommend करूँगा कि इससे आप on रहने देना फिलाल मैं off कर रहा हूं ओके list and greet information अगर कोई भी जो आपका document है उसमें अगर वो list form में है या फिर greet form में है लिस्ट form में कैसे होता है नीचे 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 होता है और greet form में कैसे होता है आपके जो है column and rows voice होगा तो उसमें जो है आपको यह बराबर अच्छे से पढ़के बताएगा अगर आप यह on रखोगे कि वो grid view है या list view है ठीक है तो मैं आपको recommend करूंगा on रखो इसको मैंने भी on रखा है ठीक है आप भी on ही रखना element type element type is spoken for focus item on switch element types क्या होते हैं element types वो होते हैं कि अगर आपको जो है edit box पे हो तो वह आपको बताएगा कि यह है अगर आपको कोई check box check लगाना है तो वहां कि आपको बताएगा this is check box check or check box not check तो आपको इसको on रखना चाहिए ओके next option okay let me tell you about this function इसमें क्या है phonetic letters जैसे आप keyboard पे कुछ भी type करते हो और आपको उसकी pronunciation अच्छे समझ में नहीं आ रही है तो आप उसके long press करते हो ना तो यह आपको बताएगा a4 alpha d4 delta e4 i जो भी जो भी उसके word से letter से related word होगा वह आपको पढ़ के बताएगा तो अगर आप चाहो तो आप रख सकते हो अगर आपका जो है यह option checkbox है तो उसमें होगा यह कि आप जो भी letters जो भी letters पे जिससे कि आप keyboard पे टाइप कुछ करते हो तो अगर आप capital letter में टाइप कर रहे हो तो इसकी पीच चेंज जाएगी और अगर आप small letters टाइप कर रहे हो तो इसकी pitch थोड़ी डाउन जाएगी जिससे कि आपको पता चलेगा कि आप इसको capital टाइप कर रहे हो या जो है small letters टाइप कर रहे हो तो के अगर आप चाहो तो इसको enable रख सकते हैं उसके होगा यह कि आपका जो talkback है वह आपको screen lock पे भी notification देता रहेगा अगर आपका कोई भी notification आता है तो आपको reminder भेजता रहेगा तो अगर आपके बहुत से message आते हैं और आप जो है disturb होते हैं उनसे तो आप इसको checkbox अंचेक रखो या फिर miscellaneous में क्या options है अच्छा यह जो element की बात है वह किस order में होने चाहिए name state type या फिर आपको बताएगा कि यह checkbox check है या edit box है तो आप इसको on ही रखिए अब हम बैग जाएंगे प्रॉक्सिमेटी सेंसर क्या होते हैं जो आपके जो आप फोल में बात करते हो ना वहाँ पर speaker होता है उसके side में कुछ proximity sensors लगे होते हैं तो जैसे नहीं आप जब JAWS यूज करते हो तो आप control button से JAWS को control कर पाते हो अगर वो जादा पढ़ रहे तो उसी तरह आप इसको भी आपको बस अपने proximity sensor के आगे कुछ barrel लाना है आपका हाथ लाओ या कुछ भी आपका मूँ ले आओ चलेगा तो मैं आपको दिखा रेता हूं अगर आप फोन को हलका सा शेक देते हों तो यह continue reading करने लगेगा आपको बार बार स्वाइप करने की जरौत नहीं है अगर आपको पता है कि वहाँ पे documents big है, बड़ा है, तो आप उसको, उसमें options है, आपको कितना, यह disable कर दो, very light, यानि हलका सा भी अगर आप shake करोगे, तो यह पढ़ना start कर दो, light, थोड़ा सा, और हलका सा, अगर आप medium, यानि थोड़ा सा और जोर से करोगे, तो यह पड़ेगा, hard, यानि कि आपको बहुत जोर से phone को move करना पड़ेगा, very hard, okay, तो आप समझ गया होगे, इसको मैं medium रखा हूँ, आपको चीए तो आप रखो, नेता मत रखो, okay, तो missile units में नहीं option थे, इसके बाद other feedback में देखते है, vibration feedback, let me tell you, अगर आप चाहो तो on रखो, क्योंकि vibration feedback में होता क्या है, कि आपक इसको off रखा है, लेकिन आप लोग अगर blind होना, तो आप सको मैं recommend करूँगा, आप सको on रखो, because अगर आपका talkback का volume बहुत कम हो जाता है, और आपको पता नहीं है, by mistakenly, तो आपका vibration feedback work करेगा, तो जिससे आपको पता चलेगा, कि आपका जो talkback है, चालो है, अगर volume बंद है Okay, तो आप इसको on रखना, sound feedback, okay, मैं आपको सुना रेता हूँ, यह जो टुक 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 टुक, क्या आप सुन रहे हो न, वो sound feedback है, okay, इसको भी चाहते है, okay, audio ducking, decrease other volume, यानि कि अगर आप कोई movie देख रहे हो, max player में या फिर कहीं भी, तो अगर आपने अपना talkback चालो रख रहेंगे, automatically, तो आप इसको भी on रखो, जिससे कि आप टॉक बे, use कर पाओगे, अच्छा, यह वो option है, जो की linked है इससे, sound feedback, sound feedback, sound feedback, sound feedback, sound feedback, sound volume, sound volume, sound volume, sound volume, sound volume, media volume, यह क्या है, मालुम है, sound volume, 75 of media volume, in list, 4 items, showing item 2 to 4 of 4, इसमें क्या होता है, कि आप, check, 25 of media volume, यह जो टुक टुक की आवा सुनते हो न, background में, अगर वो आपको बड़ी चीए, ज्यादा चीए, तो, वो आप जो है, इससे कर सकते हो, cancel, talkback setting, sound volume, 25 of media volume, sound feedback, on, off, show, audio ducking, decrease other audio volume, while speaking, sound feedback, off, switch, तो, देखा, यह आपको आपको दिखा लेता हूँ, ठीक है, मैं आपको बड़ा करके दिखा लेता हूँ, 75, so you can see, sound volume, 75 of media, audio ducking, decrease other audio, vibration feedback, off, switch, यह चुक्चुक हो रहा है, इसका volume बड़ गया, तो, अगर आप गोर रखना चाहते हो, क्योंकि वो भी बहुत useful है, अगर आप किसी चीज़ पर क्लिक करते हो, तो वो क्लिक करके बताता है, कि आपने कुछ क्लिक किया है, right, तो वो आप अगर जाजा रखना चाहते हो, तो रखो, मैं उसको 25 पर रखोंगा, क्योंकि अगर आपको यह रखना है, अगर आपको यह रखना है, तो टॉक्वेक जो है, आप यह नहीं करेगा, मतलब नॉर्मल लुक्वेक चालो रहेगा, मगर जिसे नॉर्मल ही आप उन फोन यूज करते हैं, वैसा फोन यूज होगा, मगर होगा वो टॉक्वेक से, लेकिन टॉक्वेक रीट नहीं करेगा, क्यों आपके क्या लिखाए, मैं आपको इसको बता देता हूँ, सी, तो इसको आपको बंद, आउन रखना है, ठीक है, आटमेटिकली स्क्रोल लेस्ट, यानि कि जैसे आप स्वाइप स्वाइप करते हो ना, तो वो automatically scroll करेगा, अगर नीचे उसके, जो स्क्रीन पे नहीं दिख रहा है, लेकिन वो नीचे अपने अप स्क्रोल करेगा कि नीचे भी कुछ है लिखा हूँआ। और अपने आप scroll कर लेगा, अगर आप इसको off रखोगे, तो वो सिर्फ जो screen पे दिख रहा है, उतना ही पड़ेगा, और आपको scroll करके, खुझ से दो अंगली से scroll करके, खुझ से नीचे आना पड़ेगा, तो I would recommend you, कि आप इसको on रखे, Okay, single tap activation, जैसा कि आपने देखा ही, उसने पढ़ा कि it's experimental, तो इसमें क्या होता है, कि आपका talk में on रहेगा, लेकिन एक बार जब आप उसके focus करोगे, तो पड़ेगा, और जब दूसरी बार आप click कर दोगे, तो single tap पे click हो जाएगा, तो मैं आपको recommend करूँगा, आप इसको off रखना, अगर आप blind हो, और आपको double tap जमता है, तो मैंने इसको single tap रखा हुआ है, क्योंकि मैं low vision हूँ, तो मुझे जमता है single tap, ठीक है, आप लोग इसको on, मतलब off रखना, ठीक है, context menu show करता है, जो भी settings है वहां पे, लेकिन अगर आप उसको list में चाहते हो, तो यहां से आप उसको on रखना, और अगर आप list में नहीं चाहते, तो आपके लिए थोड़ी problem होगी, क्योंकि आपको finger swipe करते करते देखना पड़ेगा, कि वहां पे, कहां पे क्या option है, तो मैं recommend कर क्या option है, let me check, shortcut justice, swipe up, previous navigation settings, यहां पे आप settings को change भी कर सकते, आपको क्या चीए, next navigation settings, previous item, अगर आप swipe left करते हो, तो आप previous item पे चल जाते हो, और swipe right पे जो कि अभी मैंने किया, इसलिए में next item पे आ गया, उसके बाद है, okay, swipe up then down, focus first item on screen, routing, Ł啷, आप आप, धन आप, focus first item on the screen, okay, generating, okay, swipe left then right, scroll back, okay, swipe right then left, scroll forward, swipe up then right, open local context menu, okay, swipe up then left home button, swipe down then right, watch purpleod, swipe down then left back button, okay, तो करी सारे options हैं आपने अब यहाँ पे आप जो चाहों आपकी मर्जी वह assigned करो यहाँ ठीक है तो it's up to you तो हम बैग जाते हैं कि कॉट्टम लेबल्स यहाँ अगर आपने कोई लेबल्स लगाया होंगे अपने बटन्स पे तो यह आपको शो करेगा हम आगे बढ़ते हैं मुसलेनियस यहाँ पर कीबोर्ट शॉटकट ओके यह क्या है गाइस लट पे टेल यू अगर आपका फोन जो है ना अगर ओटीजी सपोर्ट करता है तो आप अपने ओटीजी को प्लग करिए फोन में और यूस्वी कीबोर्ट लगा लिजे और वहां से आप शॉटकट असाइन कर सकते हैं अपने उस कीबोर्ट के लिए यानिकि आप अपने कीबोर्ट पे कीबोर्ट से अपने फोन को हैंडल कर सकते हैं ठीक है तो मैंने यह ओन रखा है वालिम प्लस वालिम प्लस एन माइनस डाउन की तो इससे होता क्या है कि आप अगर लॉं करने ही जरोमती है या फिन क!.. नोटिफिकेशन खोलने की दरूमती है इस शॉटकत बहुत अच्छा शॉर्टकत है अ कि मिल Corp इस तो अगर आप इसको इनल करते हो न तो आप जब Evangel Bоеंड हो तो आपको prob अनुकसानद बियंड हो तो ज़रूमती ह्नु रई आपको कुछ पढ़ रहा नहीं है और आप किसी sighted person को दिखाते हो तो वो ठीक से पता नहीं लगा पाएगा कि exactly screen पर है क्या और फायदा यह है कि आपकी बैटरी डेनों से बचेगी अगर आपको 100% talkback अच्छे से यूज करना आता है तो ओके नेक्स्ट प्रेस करना है फटाफट वॉल्यूम अप एंड डाउन की को तो इस स्क्रीन जो है और दीम होगी या फिर अंडीम होगी इसमें भी ऑप्षिंज है तीर ऑप्षिंज है जैसे आप स्क्रीन चालो रखोगे अगर वह लोग स्क्रीन पर भी है ना तो वह जो है इसमें आप जब अपना लॉक्स्क्रीन खोलोगे ना तब टाउक्पैक अपने फ्रोगा अगर आप 3 नोटिफिकेशन से चाहते हो की टाउक्पैक खुले तो आप नोटिफिकेशन बार यूज़ कर सकते हो टाउक्पैक के लिए वाँपे अप्पको टैप करना है पर मैं आ यह वर्जन बता दिया उसने इसमें देख लेते हैं क्या-क्या है यह उतना कुछ खास नहीं है डिस्प्ले स्पीच आउटपूट अगर आप लो वीजन हो और आप देखना चाहते हो कि टॉक्बैक ने क्या पढ़ा या आप तो थोड़ा कम सुनाए देता है तो यह जो टॉक्बैक पढ़ लाए न यह आपको स्क्रीन पे शो होगा कि इसने क्या पढ़ा ठीक है अपनी तरफ से पूरी कोशिश की आप जो है डिसाइड कि आपको टॉक्बैक में क्या सेटिंग्स चाहिए और क्या सेटिंग्स नहीं चाहिए ठीक है और उसे पहले आप टुटोरियल्स पे भी एक बार पढ़ लिजेगा टुटोरियल्स में क्या है क्या नहीं है अगर आप फर्स्ट यूजर है तो तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक कीजेगा कमेंट करके हमें बताएगा कि आपको तुरंत पता चल जाए कि इस वक्त क्या वीडियो अप्लोड हुई है तो गाइस लास्ट में मैं सौरी भी बोलना चाहूंगा काफी दिन उसमें बिमार चल रहा था और यूनो आपको मेरी आवास से लगी रहा होगा मेरी को सर्दी है फिला तो मैंने आडियो बुक्स नहीं को कंडियो करेंगे तो उसकी वीडियो में अभी डालूँगा विकास राइट ना में फिलिंग लिटिल वेल तो गाइस होप आपको आपको अच्छा लगा होगा यह वीडियो और हैल्सफुल रहा होगा तो कमेंट करके जरूर बताना लाइक सब्सक्राइब एंड शेर गुडबाई गाइस बाबाई